गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन कर रही हूँ कि आप किसी नंबर नेम को, जैसे ये लिखा हुआ है, इसका न्यूमरल या नंबर नंबर कैसे बनाएँगे, कैसे लिखेंगे। ये न्यू नंबर नेम दिया हुआ है three crores sixty six lakh seven thousand four hundred eighty. अगर इसको इंडियन प्लेस value chart के हिसाब से लिखना है तो हम ऐसे कॉलम्स बना लेंगे और यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे पहले ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore और टेन करोड़। अब ये जो है, लिखा है वर्ड्स, इसको इसके अंदर फिट करते जाना है हमने। पहला है थ्री करोड़, तो यहाँ पे कुछ नहीं आएगा, यहाँ पे थ्री आ जाएगा। उसके बाद है सिक्सटी सिक्स लाख, तो यहाँ हम लिखेंगे सिक्सटी सिक्स। उसके बाद है सेवन थाउजेंड, तो अब सेवन थाउजेंड के लिए यहाँ पे कुछ नहीं लिखेंगे, यहाँ सेवन के सेवन लिखेंगे थाउजेंड के नीचे, एंड फोर हंड्रेड, तो हंड्रेड के नीचे फोर एंड एट्टी, एट्टी लिख दिया। अब जहाँ पर कुछ भी नहीं था वहाँ पे आपने ज़ीरो लिखना है, तो आपका नंबर बन गया three six six zero seven four eight zero. जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया उसमें यह भी लिखा कि आपने कॉमा लगाने, तो इंडियन प्लेस वैल्यू के हिसाब से पहले तीन डिजिट के बाद कॉमा, फिर दो डिजिट के बाद कॉमा, फिर दो डिजिट के बाद कॉमा, तो आपका आंसर कुछ ऐसा है।